सो हेलो एवरीवन, तो मेरे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स के ईमेल्स आ रहे हैं, जिसमें कि आप देख सकते हो एक हेमंत सोनी ने कल भेजा कि sir please make a video on document list which are required for air force second phase, please make it soon. यानी कि क्या क्या एयरफोर्स सेकेंड फेज़ के जो होने वाला है फेज़ सेकेंड, उसमें क्या क्या Documents आपको ले जाने हैं, तो उसके रिगार्डिंग एक वीडियो बनाइए। तो देखिए, वैसे तो आपके एडमिट कार्ड में सब कुछ दे रखा है कि क्या क्या आपको ले जाना है, फिर भी मैं आपको एक बार बता देता हूँ कि क्या क्या आपको वहाँ पर ले जाना है आपके एडमिट कार्ड के थ्रू। तो चलिए देखते हैं क्या आपको ले जाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपको इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, इंस्ट्रक्शंस फॉर कैंडिडेट। ये आपके एडमिट कार्ड जो कि फ़ेज़ टू का एडमिट कार्ड होगा उसी में आपको मिल जाएंगे। यहाँ पर सब कुछ दिया गया है कि क्या आपको ले जाना है और क्या क्या आपको वहाँ पर अलाउड है। तो Candidates have to report to Airman Selection Center on date and time as mentioned in the Phase 2 admit card along with the following documents. यानी कि जिस भी डेट और टाइम को बताया गया है उसी डेट और टाइम को आपको वहाँ पर रिपोर्ट करना पड़ेगा, जहाँ पर जो भी आपको दिया गया है रिपोर्टिंग आपका प्लेस, और ये Documents आपको ले जाना पड़ेगा। पहला दिया है colour print out of admit card for phase two and verified admit card for of phase one. यानी कि ये जो आपका फ़ेज़ टू का एडमिट कार्ड होगा उसका कलर्ड प्रिंट आउट ले जाना होगा, आपका ब्लैक एंड वाइट नहीं चलेगा। और verified admit card of phase one use during online examination, यानी कि फेज़ वन का भी एडमिट कार्ड आपको वहाँ पर ले जाना होगा। फिर दिया गया है कि duly filled and sign tattoo certificate by candidate. तो ये जो आप देख सकते हो टैटू सर्टिफिकेट जो है वो आपके यहीं पर मिलेगा। कहाँ पर? आपके एडमिट कार्ड पे ये देख सकते हो बॉडी टैटू सर्टिफिकेट, तो यहीं पर आपको ये भरना पड़ेगा। जैसे कि आप देख सकते हो जहाँ जहाँ भी खाली, अगर आपके शरीर में टैटू है तो, अगर नहीं है तो आपको नहीं भरना है, सिर्फ यहाँ पर साइन ऑफ कर देना है, ठीक है। फिर दिया है कि duly signed consent form for PFT and medical test by the candidate if 18 years and above of age to be signed by parent या फिर guardian if is below 18 years। यानी कि ये जो कंसेंट फॉर्म आप देख पा रहे होगे, ये consent form for physical fitness test and medical test जो कि आपके एडमिट कार्ड में ही होता है, एडमिट कार्ड में ही आपको ये मिलेगा। तो वहीं पर ये जो आप देख सकते हो कंसेंट फॉर्म सभी को भरना है। जैसे टैटू वाला था वो तो सभी को नहीं भरना है, जिसके एक टैटू है शरीर में उसी को भरना है, लेकिन ये जो फॉर्म है ये सभी को भरना पड़ेगा। फिर दिया है कलर, हाँ इसमें एक बात और कि इसमें ये भी लिखा है कि अगर आप एटीन से ऊपर, एटीन या फिर एटीन से ऊपर एज के हो तो आप खुद भर सकते हो, नहीं तो आप अगर आप नीचे हो एटीन से नीचे के तो आप पेरेंट या गार्जियन की हेल्प यहाँ पर लेना पड़ेगा। यानी कि अगर आप एटीन से ऊपर हो तो आप, आपको अपना यहाँ पर सिग्नेचर करना पड़ेगा, अगर आप एटीन से नीचे हो तो यहाँ पर अपने पेरेंट या फिर गार्जियन के सिग्नेचर करवाने पड़ेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पर दिया गया चौथा नंबर की colour print out of duly filled application form downloaded on completion of online registration, the application must indicate the pay paying status as successful. तो आपको ये कलर्ड प्रिंट आउट भी एप्लीकेशन फॉर्म का निकलवा के जाना पड़ेगा, जो कि सक्सेसफुल पेमेंट का उसमें ऑप्शन दिखा रहा हो और ये आपका कलर्ड होना चाहिए जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है। फिर है पाँचवें नंबर पे H B pencil, eraser, sharpener, glue stick, stapler, blue या फिर black ball point pen for writing. तो ये क्योंकि वहाँ पर आपको सारे फॉर्म वगैरह मिलेंगे, क्योंकि आप सोच रहे होंगे वहाँ पर आपको तो पी एफ टी होगा तो इसकी क्या ज़रूरत, तो वहाँ पर आपको सारे फॉर्म्स बहुत सारे भरवाए जाएंगे वहाँ पर, तो इस वजह से आपको ये ले जाना पड़ेगा H B pencil, eraser, sharpener, glue stick, stapler और ये दोनों पेन, ब्लू और ब्लैक बॉल पॉइंट पेन होना चाहिए। फिर है ten copies of unattested recent passport size colour photograph. तो दस कॉपीज़ ले ले जानी है आपको अनअटेस्टेड, यानी कि आपको उसमें साइन वगैरह कुछ नहीं करने हैं और वो रिसेंट होनी चाहिए। कोशिश कीजिए कि जो आपने वहाँ पर, यानी कि जो भी आपने फॉर्म सबमिट करते वक्त फ़ोटो लगाई थी, बोले तो सिंपल कहने का मतलब है जो आपके एडमिट कार्ड में फ़ोटो लगी है वही फ़ोटो ले जाने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर वही लिखा है। अगर आपके पास नहीं है तो कोई तो ऑप्शन ही नहीं है, तो फिर बिल्कुल जो रिसेंट है वही आपको ले जाना है, पुरानी मत ले जाइएगा। अगर वो नहीं है तो कोशिश कीजिएगा जो बिल्कुल रिसेंट अगर है तो बिल्कुल वही ले जाइएगा, दस कॉपीज़ ले जानी है। फिर है जी नंबर पे original and four self attested copies of matriculation passing certificate required for verification of candidates name, father name and his date of birth. तो यहाँ पर वेरिफिकेशन के लिए आपको ओरिजिनल और साथ ही साथ चार सेल्फ अटेस्टेड, यानी कि इसमें साइन होनी चाहिए आपके, ठीक है, फोटो कॉपीज़ में, ओरिजिनल में नहीं, और चार सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज़ ले जानी पड़ेंगी आपके मैट्रिकुलेशन के, जो टेंथ पास है आपको उसका, ठीक है, आपके वेरिफिकेशन के लिए। फिर original and four self attested copies of matriculation marksheet. तो ओरिजिनल और self attested copies of matriculation marksheet only applicable for three years diploma course holders. English is not a subject in diploma course if English is not a, तो अगर इंग्लिश आपका सब्जेक्ट नहीं था डिप्लोमा होल्ड, जो लोग जो लोग डिप्लोमा होल्डर्स हैं तो उनको ये ले जाना है मार्कशीट, नहीं तो आपका पासिंग सर्टिफिकेट चल जाएगा यहाँ पर। फिर है original and four self attested photo copies of intermediate, यानी कि टेन प्लस टू या फिर इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन पासिंग सर्टिफिकेट और एंड मार्कशीट, और आ, ये है एक मिनट, और ओरिजिनल और original and four self attested copies of three year, यानी कि सिंपल बोले तो आपको अगर आप ट्वेल्थ पास हो तो आपको ओरिजिनल, देखिए ओरिजिनल आपको ले जाना ज़रूरी है, मैं बता दूं फिर से अभी एक नीचे एक और दिया है वहाँ पर रूल कि ओरिजिनल आपको ले जाना ज़रूरी है, आपको लौटा दिया जाएगा बाद में, ऐसा नहीं कि रख लिया जाएगा। तो ओरिजिनल और चार सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज़ ले जानी है आपको इंटरमीडिएट यानी ट्वेल्थ पास। अगर आप डिप्लोमा होल्डर हैं तो आपको यहाँ पर चार सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज ले जानी, तीन साल का जो अपने जो अभी आपका डिप्लोमा कोर्स है पासिंग सर्टिफिकेट उसका। फिर है serving N C E certificate, certificate of S O A F P यानी कि son of air force personnel, certificate for sons of serving retired deceased air force civilian employees paid out of defence estimates are to be downloaded as the case may be from the downloaded section of CASB web portal and brought along while reporting for phase 2 of the examination after signature and stamp of the issuing authority. तो अगर आपके फादर हैं, अगर आपको कोई भी, अगर आप सन हैं एयरफोर्स पर्सनल के, आपके फादर एयरफोर्स में हैं, तो आपको ये ले जाना पड़ेगा सी एस बी के वेब पोर्टल से जाके उसको डाउनलोड करना पड़ेगा, जो भी इसका आपका फॉर्म होता है उसको भर के वहाँ पर ले जाना पड़ेगा अगर आप सन हैं एयरफोर्स। अगर आप नहीं हैं तो ये आपके लिए रूल नहीं है। फिर for candidates discharge from Indian Army, Indian Navy, any other government organisation, original and four self attested photocopies of discharge certificate. अगर आप इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी या फिर किसी भी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में पहले काम करते थे या फिर कर रहे हैं तो आपको उसका, या फिर सॉरी इसमें कर रहे हैं नहीं होगा बल्कि कर रहे थे, क्योंकि यहाँ पर डिस्चार्ज सर्टिफिकेट ले जाना पड़ेगा, क्योंकि आप कर रहे थे तो आपने अब जॉब छोड़ दी है तो उसका डिस्चार्ज सर्टिफिकेट आपको ले जाना पड़ेगा अगर आप पहले कहीं किसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे थे तो। फिर है no objection certificate in original and four self attested photocopies issued from the employer applicable only for candidates presently serving in any government organisation. यानी कि ये जो के वाला है ये उन लोगों के लिए जो लोग छोड़ चुके हैं जॉब, और ये उन लोगों के लिए जो भी अभी भी प्रेजेंटली गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं, तो उनको भी ये सर्टिफिकेट ले जाना पड़ेगा। ठीक है, अगर काम कर रहे हैं तो ये, नहीं कर रहे हैं तो ये के वाला रूल आपके लिए एप्लीकेबल है। फिर ओरिजिनल एम नंबर है, original and four self attested copies of N C C A, B और सी सर्टिफिकेट if applicable. अगर आपने एन सी सी कर रखा है तो आपको ओरिजिनल और चार सेल्फ अटेस्टेड फोटो कॉपीज़ यहाँ पर ले जानी पड़ेंगी एन सी सी सर्टिफिकेट की। फिर यहाँ पर ये तो पहला रूल हो गया। दूसरा रूल है candidates discharge from Indian Air Force for any reason are not eligible to appear in the selection test. यानी कि अगर आप एयरफोर्स से निकाले गए हो तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं हो सिलेक्शन टेस्ट के लिए। Candidates, candidates discharge from Indian Army in Indian Navy या फिर any other government organisation are eligible for scheduled sorry selection test subject to their discharge with no adverse entries. यानी कि जो लोग डिस्चार्ज किए गए हैं इंडियन नेवी या फिर इंडियन आर्मी से फिर किसी भी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन से, तो जैसे कि वहाँ पर ऊपर लिख रखा है रूल, आपको वो ले जाना पड़ेगा, तो वो सिलेक्शन टेस्ट के लिए अब एलिजिबल है, उनको डिस्चार्ज भी किया जा सकता है with no adverse entries. If any candidate does not disclose the fact of being employed, यानी कि अगर कोई भी Of being does not disclose the fact of being employed और that of being an ex employee, यानी कि कोई भी अगर ये नहीं बताता कि वो क्यों एम्प्लॉयड है वहाँ पर या फिर क्यों उसने जॉब छोड़ ली, तो उसको कैंडी कैंडिडेचर यानी कि कैंडी उसको कैंसिल कर दिया जाएगा, उसका जो कैंडिडेचर है, ठीक है, किसी भी स्टेज में वो कैंसिल किया जा सकता है। फिर है थर्ड नंबर पे दिया rule, your candidature is liable to be cancelled at any stage of selection test or thereafter if anything is found to be not in order as per the laid down eligibility criteria। यानी अगर आपने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सेटिस्फाई नहीं नहीं किया जो भी यहाँ पर दिया गया है, तो आपका जो कैंडिडेचर है वो रद्द किया जा सकता है। फिर है candidates will not be permitted to appear in phase two of selection test without original education marksheet and passing certificate. तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर साफ साफ लिखा है कि जो ओरिजिनल एजुकेशन मार्कशीट और पासिंग सर्टिफिकेट हैं या फिर Documents, उसके बिना आपको फ़ेज़ टू में अलाउ नहीं किया जाएगा। ये नहीं कि आपको ओरिजिनल लेके जाना ही पड़ेगा। आप ये मत समझिए कि सिर्फ फोटो फोटो कॉपीज़ ही ले जानी पड़ेंगी, ओरिजिनल ले जाना ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है, ठीक है। However candidates with photo copies of educational marksheet passing certificate can be permitted to appear in the selection test only on production of an ink signed certificate from college school principal certifying that the original education certificate uh, marksheet are deposited with college या फिर स्कूल। उनको अलाउ किया जा सकता है जो फ़ोटो कॉपीज़ लेके आएंगे, लेकिन एक शर्त पे, अगर वो एक सर्टिफिकेट लाएं जो कि किसी स्कूल और कॉलेज के प्रिंसिपल से साइन हो कि जो उनका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है, ये मार्कशीट हो गया, पासिंग सर्टिफिकेट, वो स्कूल के साथ डिपॉजिटेड है, वो इंक साइंड सर्टिफिकेट होना चाहिए किसी भी स्कूल या फिर कॉलेज के प्रिंसिपल द्वारा, ठीक है। अब समझ सकते हो ओरिजिनल का कितना आपको इंपॉर्टेंस है, यहाँ पर ध्यान रखना है। फिर है original passing certificate marksheet will not be retained by the selection centre, यानी कि आप वो, वो खुद नहीं रख लेंगे बल्कि आपको रिटर्न करके दे, दे दिया जाएगा, ठीक है। यानी कि candidates must collect his original document before leaving the exam centre, यानी कि जब भी आप एग्जाम सेंटर से बाहर निकलो तो मेक श्योर कि आपके पास ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपके पास है, नहीं है तो आप ले सकते हो अगर आपने नहीं लिया है तो। फिर internet copy of marksheet will not be accepted, यानी कि इंटरनेट कॉपी मार्कशीट की एप्लीकेबल नहीं होगी। एनी रिक्वेस्ट फॉर चेंज, यानी कि ये जो लाल में घेरे में आप देख सकते हैं यहाँ पर ये लिखा है कि आ, अगर आप ऐसा बोलते हो कि डे, यानी कि सिर्फ selection centre date of test और टाइम ऑफ टेस्ट चेंज कर आपका नहीं होगा, जो दिया गया उसी में दिन आपको रिपोर्ट करना पड़ेगा, उसी टाइम पे उसी जगह पे। Candidates not reporting for the test on allotted date and time will be marked as absent and their candidature will against allotted roll number will be cancelled, यानी कि आपको एब्सेंट मार्क कर दिया जाएगा और आपका कैंडिडेचर रद्द कर दिया जाएगा। फिर आठवां नंबर है कि candidates are advised to bring their sports shoes and short track pants for physical fitness test. तो आपको यहाँ पर स्पोर्ट्स शूज़ लेके जाने हैं और शॉर्ट्स या फिर ट्रैक पैंट्स लेके जाने हैं। पीएफटी जो कोई आपका होगा, पीएफटी के बारे में यहाँ पर दिया गया है कि 1.6 किलोमीटर का रेस होगा, छः मिनट तीस सेकेंड में दस पुशअप, दस सिटअप, ट्वेंटी स्क्वाट। तो ये मैं एक वीडियो में बता चुका हूँ सेपरेट वीडियो में फिजिकल के बारे में, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपने अभी नहीं देखा है तो देख सकते हो आप कि उसमें क्या क्या होगा, कैसे होगा। फिर ninth number, candidates qualifying for both group X and Y will be allotted the group according to their merit. तो ग्रुप एक्स अगर वाई दोनों क्वालिफाई कर लेते हो तो आपकी मेरिट के हिसाब से वो दिया जाएगा आपको। How ever president या फिर C S B reserves the right to allocate group to a candidate as per vacancies available. तो लेकिन पहले तो आपको मेरिट के हिसाब से दिया जाएगा, लेकिन ये सी एस बी पे डिपेंड करता है कि वो किस तरह का देता है। अगर उसका मन चाहेगा तो वो उसी हिसाब से भी दे सकता है, लेकिन ऐसा जनरली होता नहीं है। फिर टेंथ नंबर पे आखिरी रूल दिया कि candidates should be prepare to stay for the entire duration of the test under their own arrangement, no T A D A will be admissible. यानी कि अपने ही राशन पानी में आपको अपने ही पैसे पे और खर्चा करना पड़ेगा, वहाँ पर कोई खर्चा नहीं दिया जाएगा आपको, सिंपल ही दिया है। तो उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे कि क्या क्या आपको ले जाना है और सब क्या क्या यहाँ पर एडमिट कार्ड में आपको भरना है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आप समझ जाओगे सब कुछ। अगर कुछ भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन आप पूछ सकते हो। अगर आप और हो सके तो आप, जैसे कि बहुत लोग अभी डाउट्स पूछेंगे मेरे को पता है, तो अगर आप किसी भी स्टूडेंट स्टूडेंट का कोई भी डाउट अगर रिजॉल्व कर सकते हो तो कर दीजिए, क्योंकि मेरे लिए सभी डाउट्स को, सभी कमेंट्स के डाउट्स को रिप्लाई करना बहुत इंपॉसिबल हो जाता है। तो मेक श्योर अगर आपको अगर उस डाउट के बारे में क्लियरेंस है तो आप लोग आपस में रिजॉल्व कर सकते हो। मैं कोशिश करूँगा कि सारे डाउट्स जितने भी मैं रिजॉल्व कर पाऊँ, रिप्लाई कर पाऊँ, वो मैं करूँ। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ऐसा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, और सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले करके रखिएगा। और मेडिकल के बारे में अगर वीडियो बनाना हो, अगर आप लोगों को चाहिए हो तो कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हो। धन्यवाद।